Hello friends, upsc exam by ravi YouTube channel में आपका स्वागत है। सो आज हम Medieval हिस्ट्री का लेक्चर नंबर 35 स्टार्ट करने जा रहे हैं। सो bhakti movement के बारे में हम यहाँ पे डिटेल में देखेंगे। सो टॉपिक्स यहाँ पे जो कवर किए जाएंगे, सबसे पहले जो bhakti movement इसके बारे में जानेंगे, क्या होता है, कहाँ से इसका ओरिजिन हुआ था। फिर हम यहाँ पे सरगुण और निर्गुण जो भक्ति है यहाँ पे इसके बीच में क्या अंतर है इसके बारे में जानेंगे। अलवर्स और नयनार्स जो तमिलनाडु में, सो इनके बारे में जानेंगे। और यहाँ पे जो लिंगायत्स, ठीक है, जिन्हें बोला जाता है वीर शैव मूवमेंट जो चला था, सो इनके बारे में जानेंगे, ठीक है। तो इनकी आगे कुछ ही टाइप्स हैं यहाँ पे, उनके बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे। फिर यहाँ पे भक्ति जो मूवमेंट है, यहाँ पे इसका जो बर्थ हुआ था इसके पीछे कारण क्या था, मेन प्रिंसिपल्स यहाँ पे देखेंगे, पॉजिटिव प्रिंसिपल्स, नेगेटिव प्रिंसिपल्स क्या हैं। तो यहाँ पे ये जो टॉपिक्स हैं ये मेनली यूपीएससी मेंस के लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। मेंस में यहाँ पे ये क्वेश्चन लिखने के लिए आ जाते हैं, सो ये आपको बेनिफिशियल होगा। तो क्या क्या प्रभाव पड़ा था bhakti movement का, ये भी हम यहाँ पे देखेंगे। तो पहले तो यहाँ पे मैं जो संत है यहाँ पे उनकी बायोग्राफी वो भी यहाँ पे मैं डिटेल में ऐड करने जा रहा था, लेकिन यहाँ पे वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाती, तो इनकी जो बायोग्राफीज होंगी यहाँ पे मैं अलग से यहाँ पे कवर करूँगा। अब जैसे कुछ बायोग्राफीज मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ, जैसे कबीर जी के बारे में यहाँ पे यहाँ पे अलग से प्लेलिस्ट है, सो वो जाके आप देख लेना अगर आप देखना चाहते हो तो इनकी बायोग्राफीज। और यहाँ पे ये जो बायोग्राफीज होगी वो 9-10 मिनट की होगी, ज़्यादा लेंथी नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पे मैं नोट्स की फॉर्म में एक्सप्लेन करता हूँ, तो इसलिए यहाँ पे कम समय में ज़्यादा एक्सप्लेन यहाँ पे किया जाता है। क्लियर है? तो चलिए देख लेते हैं bhakti movement के बारे में। सो bhakti movement ये सेवन्थ सेंचुरी में यहाँ पे ओरिजिनेट हुआ था तमिल में, ठीक है। तो यहाँ पे साउथ इंडिया, सो यहाँ पे तमिलनाडु, केरला, सो इन हिस्सों में यहाँ पे ओरिजिनेट हुआ था। उसके बाद यहाँ पे नॉर्थ की तरफ, ऊपर की तरफ यहाँ पे आया था फिफ्टीन सेंचुरी में। तो यहाँ पे ईस्ट और नॉर्थ इंडिया में फिफ्टीन सेंचुरी से ऑनवर्ड यहाँ पे ये पहुंचना शुरू हुआ था और यहाँ पे ये पीक पे रहा फिफ्टींथ और सेवनटीन सेंचुरी के बिटवीन में। तो यहाँ पे मेनली जो एम्फेसिस यहाँ पे जोर दिया जाता है भक्ति के ऊपर दिया जाता है, और मेनली यहाँ पे जो इसके सिद्धांत है वो किस बेसिस के ऊपर है। सो यहाँ पे रिलेशंस यहाँ पे दर्शाते हैं कि गॉड और मैन के बीच में किस प्रकार के रिलेशन होने चाहिए, जो मैन है यहाँ पे वो किस प्रकार से यहाँ पे मोक्ष को प्राप्त कर सकते हैं। सो इन सभी चीज़ों के बारे में हम आगे डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। So mainly through the love and worship के ऊपर ही, ना कि यहाँ पे जो पहले यहाँ पे रिचुअल्स थे यहाँ पे या रिलीजियस सेरेमनीज यहाँ पे जो धार्मिक समारोह थे, ठीक है, इन चीज़ों का यहाँ पे त्याग करना होगा, यज्ञ हवन वगैरह यहाँ पे, ठीक है। कुछ का यहाँ पे कहना था अच्छा था, कुछ का कहना था यहाँ पे नहीं है, तो ये भी हम यहाँ पे डिफरेंस दोनों में डिटेल में देखेंगे। सो दो मेजर फॉर्म्स यहाँ पे देखने को मिली थी, यहाँ पे दोनों के बारे में देख लेते हैं। सो फर्स्ट यहाँ पे सगुण भक्ति क्या होती है और सेकंड यहाँ पे निर्गुण भक्ति क्या होती है, दोनों में क्या अंतर है ये हम देखते हैं। सो सगुण जो भक्ति है यहाँ पे ये मेनली क्या करता है, यहाँ पे सो, यहाँ पे डिवोशन, श्रद्धा होनी चाहिए, प्रेयर्स यहाँ पे गानी चाहिए, यहाँ पे एक डेफिनेट फॉर्म के, मतलब कि यहाँ पे एक डेफिनेट फॉर्म होगी, उसे आप देख के यहाँ पे उसके यहाँ पे भक्ति करनी चाहिए। तो ये बात यहाँ पे बोली गई है। या यहाँ पे उनकी जो क्वालिटीज़ हैं या जो उनके एट्रीब्यूट्स हैं, यहाँ पे जो गुण है यहाँ पे, उनको मेनली यहाँ पे श्रद्धा या प्रेयर्स यहाँ पे होनी चाहिए। तो ये बात बोली गई। और यहाँ पे जो पूजा की जाएगी, यहाँ पे मूर्ति पूजा यहाँ पे की जाएगी, या जो इमेजेस वगैरह होती है घरों में होगी या मंदिरों में होगी, ठीक है, तो उनके यहाँ पे पूजा की जाएगी। तो इसके ऊपर यहाँ पे मेनली फोकस करते हैं यहाँ पे सगुण भक्ति। और यहाँ पे ये लव और डिवोशन के ऊपर भी यहाँ पे फोकस करता है कि अगर यहाँ पे हमें ईश्वर की प्राप्ति अगर चाहिए, अगर हम ईश्वर को प्राप्त करना चाहते हैं तो यहाँ पे लव और डिवोशन भी होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। और यहाँ पे जो स्पिरिचुअल अथॉरिटीज़ है, यहाँ पे वेदास को, उस चीज़ को भी स्वीकार करना होगा, ठीक है, तो ये बात बोली गई। और यहाँ पे गुरु, ह्यूमन गुरु का होना भी बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि यहाँ पे जो गॉड और जो उसके जो भक्त होते हैं, डिवोटीज होते हैं, उनमें यहाँ पे जो एक गैप होता है, यहाँ पे एक रास्ता, यहाँ पे किस प्रकार से हम अचीव कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं, यहाँ पे ह्यूमन गुरु के जरिए ही हम इसे कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे कि वो बताते हैं, रास्ते बताते हैं, मेडिटेशन के थ्रू, योग के थ्रू किस प्रकार से हम यहाँ पे प्राप्त कर सकते हैं, तो इन चीज़ों को चीज़ों के ऊपर यहाँ पे फोकस किया गया। तो ये सारी बातें यहाँ पे, जैसे रामानंद हो गए, रामानुज हो गए, यहाँ पे चैतन्य महाप्रभु हो गए, ठीक है, तो इन सभी के द्वारा यहाँ पे ये बातें बोली गई हैं। क्लियर है कि यहाँ पे एक फॉर्म होगी यहाँ पे ईश्वर की, ठीक है, जैसे मूर्ति होगी यहाँ पे, तो यहाँ पे मेनली मूर्ति पूजा के ऊपर फोकस किया गया है। यहाँ पे जो वेदास की अथॉरिटी है उसे भी यहाँ पे ये स्वीकार करते थे और यहाँ पे गुरु का होना जरूरी है, ठीक है। तो ये है सगुण भक्ति। उसके बाद यहाँ पे निर्गुण भक्ति क्या होती है ये देख लेते हैं। यहाँ पे जो डिवोशन और प्रेयर्स होनी चाहिए वो फॉर्मलेस होनी चाहिए, मतलब कि हमें कि उसका यहाँ पे कोई आकार ही नहीं है, यहाँ पे जो ईश्वर है, ठीक है, यहाँ पे फॉर्मलेस है यहाँ पे, तो ये बात यहाँ पे बोलेगी। और यहाँ पे जो नॉलेज है उसके ऊपर यहाँ पे फोकस किया गया कि नॉलेज को यहाँ पे एक्वायर करना, क्लियर है। और यहाँ पे जितने भी स्क्रिप्चर्स हैं, यहाँ पे धर्म ग्रंथ हो गए या यहाँ पे जो आइडल वर्शिप, यहाँ पे मूर्ति पूजा, इसकी यहाँ पे कठोर निंदा इनके द्वारा यहाँ पे की गई, इस चीज को नहीं स्वीकार करना चाहिए यहाँ पे, ये निर्गुण भक्ति में बताया गया है यहाँ पे, क्लियर है। तो यहाँ पे जो मेनली फोकस करते हैं निर्गुण भक्ति के ऊपर कबीर जी, सो ये मेनली फोकस करते हुए दिखेंगे आपको, गुरु नानक देव जी हो गया या जो दादू दयाल जी, ठीक है। तो ये सभी इन्होंने यहाँ पे फोकस किया कि मूर्ति पूजा नहीं करनी चाहिए, यहाँ पे उसकी कोई फॉर्म ही नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो आगे हम इनके बारे में भी डिटेल में जानेंगे।
ये जो बातें यहाँ पे बोली गई हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पे अलवर्स एंड नयनार्स तमिलनाडु के, ठीक है, तो इनके बारे में देखते हैं। सो यहाँ पे जो नयनार्स होंगे यहाँ पे ये शिव के भक्त होंगे, जो अलवर्स होंगे यहाँ पे ये विष्णु के भक्त होंगे। तो याद आप किस प्रकार से रख सकते हैं, तो वैसे मैंने ये पहले भी बताया था जो bhakti movement हमने किया था यहाँ पे, ठीक है, जो आपकी ये आ, क्या नाम है इस बुक का, Satish Chandra की जो बुक है वहाँ पे जो लिखा हुआ था वो पहले मैं कवर कर चुका हूँ। यहाँ पे मैं अलग से डिटेल में कवर कर रहा हूँ, जो बीए की बुक्स हो गई या जो अदर सोर्सेज यहाँ पे सब कलेक्ट करके यहाँ पे ये बनाए गए हैं, ठीक है, तो वहाँ से मैं ये लेके दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे वहाँ पे मैंने बताया था नयन आर्ट्स, नयन जैसे भगवान शिव की यहाँ पे तीसरी आंख है यहाँ पे, तो नयन से आप याद रख सकते हैं कि भगवान शिव के यहाँ पे डिवोटीज होंगे अलवर्स, ठीक है, तो वो भगवान विष्णु के यहाँ पे डिवोटीज होंगे, क्लियर है। तो अलवर्स यहाँ पे विष्णु के डिवोटीज, नयनार्स शिव के डिवोटीज होंगे। यहाँ पे इन्होंने जो आंदोलन चलाए थे, जो प्रोटेस्ट यहाँ पे इनके द्वारा किया गया था, कास्ट सिस्टम के अगेंस्ट किया गया था, जो ब्राह्मण्स की डोमिनेंस थी यहाँ पे उसके अगेंस्ट चलाया गया था। और यहाँ पे इनके द्वारा जो इस सिस्टम को सुधारने के लिए यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे प्रयास किए गए थे इनके द्वारा, क्लियर है। सो ज़्यादातर जो यहाँ पे पोएट्रीज है यहाँ पे वो फोकस करती है कि जो गॉड और जो डिवोटीज उनके बीच में किस प्रकार का प्रेम होना चाहिए, किस प्रकार से हम उन्हें पा सकते हैं, तो उस प्रेम को यहाँ पे ये बताती है यहाँ पे जो इनकी पोएट्रीज इनके द्वारा लिखी गई हैं। और यहाँ पे ये एक जगह से दूसरी जगह जाते थे, यहाँ पे भजन गाते थे, यहाँ पे तमिल तेलुगु यहाँ पे, ठीक है, तो ये गॉड को यहाँ पे ईश्वर को प्रसन्न करते थे। यहाँ पे जो आम नागरिक थे वो भी इसे आसानी से पढ़ सकें, ठीक है। पहले यहाँ पे साउथ में चला था तो तेलुगु तमिल यहाँ पे इन भाषाओं में चला था कि जो आम नागरिक की ये लैंग्वेज है यहाँ पे, ठीक है, तो वो भी यहाँ पे इसे पढ़ सके, समझ सके और यहाँ पे इन्हें एक्सप्लेन कर सके कि क्या क्या यहाँ पे बातें हैं। तो यहाँ पे जो प्रेजेंस ऑफ द प्रीस्ट, यहाँ पे जो प्रीस्ट का होना यहाँ पे आवश्यक नहीं है भक्ति ट्रेडिशंस में, तो ये बात इनके द्वारा बोली गई कि अगर तो आप चाहते हो कि ईश्वर को प्राप्त करना, मोक्ष की प्राप्ति चाहते हो, ज्ञान की प्राप्ति चाहते हो, तो आप खुद यहाँ पे कर सकते हो, किसी यहाँ पे ब्राह्मण्स की प्रीस्ट की यहाँ पे जरूरत नहीं है। तो ये बात यहाँ पे बोली गई थी, क्लियर है। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे ये प्रचलित रहा था ये मूवमेंट। तो अलवर्स, अलवर्स यहाँ पे 12 अलवर्स देखने को मिलेंगे और इनके द्वारा जो कंपोज किया गया था वो यहाँ पे किया गया था नलारिया दिव्य प्रबंधम, ठीक है, तो ये इनके द्वारा यहाँ पे कंपोज किया गया था। सो अंदल, अंदल यहाँ पे एक फीमेल अलवर संत यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी, जिन्हें साउथ की यहाँ पे मीराबाई के नाम से भी जाना जाता था, क्लियर है। सो नॉर्थ में तो आपको देखने को मिलेगा ही मीराबाई यहाँ पे, ठीक है, बहुत ज़्यादा फेमस थी वो, जो कृष्ण की बहुत ज़्यादा भक्त थी यहाँ पे, ठीक है। तो इसी तरह इन्हें साउथ की यहाँ पे मीरा बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आपको पता होना चाहिए। सो यहाँ पे प्रीलिम्स में इस प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं छोटे छोटे, ठीक है। वैसे तो यहाँ पे मैं आपको यूपीएससी मेंस के लिए यहाँ पे तैयारी करवा रहा हूँ, ठीक है। तो अगर आप यूपीएससी मेंस की तैयारी करोगे तो प्रीलिम्स आपका यहाँ पे क्लियर हो हो जाएगा। अगर तो आप यहाँ पे यूपीएससी मेंस के लिए काफ़ी ज़्यादा सीरियस हो तो यहाँ पे क्लियर होगा, ठीक है। अगर आप टाइम पास करने के लिए तो यहाँ पे कोई फायदा नहीं है उस चीज़ का। तो नयनार्स के बारे में देखें यहाँ पे, तो यहाँ पे ओरिजिनली इनके 63 तमिल संत हुआ करते थे। सो इन्होंने यहाँ पे अडोप्ट किया यहाँ पे तपस्या जो यहाँ पे करना कि यहाँ पे तपस्या को करके वो अपने गोल्स को अचीव कर सकते हैं। तो तीन नयनार्स यहाँ पे अपार, संबंध या सुंदर, तो यहाँ पे ये तीन यहाँ पे नयनार्स है यहाँ पे जिनके द्वारा यहाँ पे कलेक्शन ऑफ पोएम्स को यहाँ पे कलेक्ट किया गया, जिसे यहाँ पे नाम दिया गया तेवरम, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, ये आपको पता होना चाहिए टेंथ सेंचुरी में। तो चलिए यहाँ पे नेक्स्ट मूव करते हैं। सो इस चैनल के ऊपर आप सभी को यहाँ पे ये सब कुछ प्रोवाइड किया जा रहा है यहाँ पे, तो जाके देख सकते हैं playlist. सो वीर शैव मूवमेंट जो चला था या जिसे लिंगायत के नाम से भी जाना जाता है ट्वेल्थ सेंचुरी में, यहाँ पे इसके बारे में देखेंगे। सो कर्नाटका में मेनली आपको देखने को मिलेगा। सो यहाँ पे जो शैव संत है यहाँ पे ये मेनली यहाँ पे मोनोथीज्म के ऊपर यहाँ पे मेनली फोकस करते हैं, ठीक है। मतलब कि विश्वास करते हैं एक ईश्वर में। और यहाँ पे कास्ट सिस्टम को इनके द्वारा रिजेक्ट किया गया था, जो वेदा की जो अथॉरिटीज़ है उसे यहाँ पे रिजेक्ट किया गया था। और यहाँ पे जो इनके जो फॉलोअर्स है उन्हें यहाँ पे वीर शैव के नाम से जाना जाता है, मतलब हीरो ऑफ द शिव, ठीक है, यानी कि वीर मतलब हीरो और शिव, ठीक है, शिव के यहाँ पे जो हीरोज है, या लिंगायत मतलब कि जो शिवलिंग को धारण करने वाले होते हैं, ठीक है, शोल्डर्स के ऊपर। तो आगे हम देखेंगे तो इसकी जो स्थापना थी वो बसावना के द्वारा यहाँ पे की गई थी। सो ये आपको इनके संस्थापक के नाम यहाँ पे पता होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे इंपॉर्टेंस देख लेते हैं। सो ये क्या करते हैं, लेफ्ट शोल्डर शोल्डर के ऊपर यहाँ पे लिंग को धारण करते हैं, तो इसीलिए यहाँ पे इसे लिंगायत के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे जब ये मर जाते हैं तो ये जो डेड बॉडी होती है उसे जलाते नहीं है, ये क्या करते हैं यहाँ पे दफनाते हैं यहाँ पे, क्लियर है। तो ऐसा इनका मानना है कि यहाँ पे जो डिवोटीज होते हैं वो शिव के साथ यहाँ पे मिल जाते हैं और यहाँ पे वो इस विश्व में वापस फिर कभी नहीं आते, तो ऐसा इनका मानना है, क्लियर है। तो इन्होंने यहाँ पे क्वेश्चन भी किया था यहाँ पे जो थ्योरी ऑफ द रीबर्थ, तो इन्होंने यहाँ पे कहा कि प्रूफ करके दिखाओ कि किस प्रकार से यहाँ पे पुनर्जन्म होता है, क्या आपके पास यहाँ पे कोई तथ्य हैं जिनके ऊपर आप ये बातें बोल रहे हो, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पे इनके द्वारा क्वेश्चंस किए गए थे। सो यहाँ पे चैलेंज भी किया गया था कास्ट सिस्टम को, और यहाँ पे इनके द्वारा एनकरेज किया गया था कि यहाँ पे जो पोस्ट प्यूबर्टी मैरिज होती है, मतलब कि युवा अवस्था के बाद भी यहाँ पे मैरिज की जा सकती है, ठीक है। जो यौवन अवस्था होती है उसके बाद भी यहाँ पे मैरिज की जा सकती है और यहाँ पे जो विधवा मैरिज है वो भी की जा सकती है, ठीक है, वो यहाँ पे फिर से मैरिज कर सकती है। तो इन बातों का यहाँ पे यहाँ पे ये साथ में लेके चले थे, ठीक है। ये हमने क्लास ट्वेल्थ की जो हिस्ट्री है वहाँ पे भी ये टॉपिक्स डिटेल में देखा था, क्लियर है। वैसे यहाँ पे सभी हिस्ट्रीज यहाँ पे आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिख जाएंगी, ऑलरेडी मैं कवर कर चुका हूँ। उसके बाद यहाँ पे पंचचर और अष्टवर्ण यहाँ पे क्या होते हैं, सो इनके बारे में जान लेते हैं हम। सो, सबसे पहले यहाँ पे पंचचर के बारे में देख लेते हैं या फाइव कोड्स यहाँ पे क्या क्या है। सो फर्स्ट है यहाँ पे लिंगचर, मतलब कि यहाँ पे सभी को जो शिवलिंग है उसकी यहाँ पे पूजा करनी होगी। उसके बाद यहाँ पे है सदाचर। सदाचर क्या है, यहाँ पे जो भी यहाँ पे लोगों के व्यवसाय या जो कर्तव्य हैं उन्हें यहाँ पे करना, ठीक है, पूरी ईमानदारी के साथ। तीसरा क्या है यहाँ पे शिवचर, मतलब कि यहाँ पे जितने भी मेंबर्स हैं सभी में एक समानता होनी चाहिए, किसी में कोई भेदभाव नहीं करना चाहिए और यहाँ पे शिव को यहाँ पे यहाँ पे एक ईश्वर के रूप में यहाँ पे स्वीकार करना, तो इसके ऊपर यहाँ पे ये बोला गया। उसके बाद यहाँ पे वृत्तचार्य है, ठीक है, यहाँ पे जो यानी कि जो ब्रदरहुड है यहाँ पे, ठीक है, उस चीज को यहाँ पे बोला जाएगा। मतलब कि यहाँ पे जितने भी क्रिएचर्स हैं सभी के प्रति यहाँ पे ह्यूमिलिटी होनी चाहिए। उसके बाद गंचर, तो इसमें क्या है कि यहाँ पे जितने भी समुदाय हैं उन सभी की रक्षा करना यहाँ पे और यहाँ पे उनके सिद्धांतों की, ठीक है, तो इसके ऊपर यहाँ पे बोला गया है। उसके बाद यहाँ पे अष्टवर्ण, यहाँ पे या एट शेल्स यहाँ पे क्या होते हैं, शील्ड, ठीक है, इसके बारे में देख लेते हैं। पहला यहाँ पे गुरु, ठीक है, उसके बाद लिंग, ठीक है, जो लिंग को यहाँ पे शिवलिंग को यहाँ पे धारण करते हैं। जंगम जो वॉन्डरिंग मॉन्क होते हैं यहाँ पे। उसके बाद पादुका, फिर यहाँ पे प्रसाद, फिर यहाँ पे विभूति, ठीक है, जो राख होती है यहाँ पे पवित्र राख होती है, विभूति उसे बोला जाता है। रुद्राक्ष हो गया, मंत्र हो गया, ठीक है, नमः शिवाय का यहाँ पे जाप करना। तो यहाँ पे ये आठ चीजें यहाँ पे जरूरी है यहाँ पे वीरशैव या लिंगायत के लिए, क्लियर है। तो ये बात यहाँ पे बोली गई थी। सो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। सो नेक्स्ट यहाँ पे कारण देख लेते हैं bhakti movement के यहाँ पे जो इसका बर्थ हुआ था उसके पीछे क्या क्या कारण थे। पहला था यहाँ पे डी जनरेशन ऑफ हिंदुइज्म, मतलब कि यहाँ पे जो हिंदू हिंदुत्व का यहाँ पे जो पतन हो रहा था, सो एक कारण यहाँ पे ये आपको देखने को मिलेगा। सो जैसे समय के अनुसार यहाँ पे जो इसकी यहाँ पे हिंदुइज्म की जो ग्लोरी थी, प्रतिष्ठा थी, वो धीरे धीरे कम हो रही थी यहाँ पे। सो इसके पीछे कारण क्या था, इसके पीछे कि पहले बहुत ज़्यादा यहाँ पे यूजलेस राइट्स एंड रिचुअल्स यहाँ पे बनाए गए थे, जो पहले यहाँ पे प्रिंसिपल्स हो थे यहाँ पे, उनको यहाँ पे बोल के यहाँ पे अलग अलग यहाँ पे इनके द्वारा राइट्स एंड रिचुअल्स यहाँ पे इंट्रोड्यूस किए जाने लग गए थे यहाँ पे ब्राह्मण्स के द्वारा, ठीक है। पहले ब्राह्मण्स की बहुत ज़्यादा सुपरमेसी हुआ करती थी, Ancient History में हमने डिटेल में कवर किया इन टॉपिक्स को। उसके बाद यहाँ पे जो ब्राह्मण्स हैं वो यहाँ पे लीडर्स हुआ करते थे यहाँ पे, तो यहाँ पे जो प्योर लाइफ उस सभी को यहाँ पे छोड़ दिया गया था इनके द्वारा और यहाँ पे करप्ट बहुत ज़्यादा बन चुके थे। जैसे कि यहाँ पे जो हवन करवाए जाते थे वो इनके द्वारा बहुत ज़्यादा यहाँ पे बहुत बड़े बड़े हवन करवाए जाते थे, ठीक है। यहाँ पे कुछ यहाँ पे काफ़ी दिनों तक चलते थे, कुछ महीनों तक, कुछ ऐसे हवन भी थे जो एक एक साल तक चलते रहते थे। और यहाँ पे जो पंडित, यहाँ पे जो ब्राह्मण्स की आवश्यकता होती थी, कुछ यहाँ पे थे, यहाँ पे पंद्रह पंद्रह सतारह यहाँ पे ब्राह्मण्स की आवश्यकता होती थी, यानी कि बहुत ज़्यादा यहाँ पे इन्होंने एक कॉस्टली सिस्टम सा बना दिया था यहाँ पे पैसा हेंटने का, ठीक है। ये हमने Ancient History में डिटेल में कवर किया था इनके बारे में। उसके बाद डेंजर यहाँ पे इस्लाम का, ठीक है। तो यहाँ पे इस्लाम आने से पहले जो हिंदूज थे यहाँ पे इन्होंने कभी भी अपनी टीचिंग्स के ऊपर यहाँ पे फोकस नहीं करा। तो यहाँ पे जब मुस्लिम्स आए यहाँ पे उन्होंने फोर्सली यहाँ पे किया कि यहाँ पे इस्लाम को कन्वर्ट, हिंदूज को इस्लाम में कन्वर्ट करवाना। अब यहाँ पे जो मुस्लिम्स हैं इनमें कोई कास्ट सिस्टम तो है नहीं, ठीक है। तो इसकी वजह से यहाँ पे जो छोटी कास्ट के जो पहले लोग हुआ करते थे, एक्चुअल में कास्ट सिस्टम था ही नहीं, ठीक है। तो जो था यहाँ पे, जो पहले से यहाँ पे एक वर्ण बनाया गया था, यहाँ पे जो सबसे छोटी कास्ट के जो लोग थे वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा आकर्षित होने लगे इस्लाम में कि यहाँ पे तो कोई भी कास्ट सिस्टम नहीं है, सभी यहाँ पे मिल बैठ के यहाँ पे खाते हैं, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों से वो बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए, अट्रैक्ट हुए। तो यहाँ पे ये जो इस्लाम का एक खतरा जो था यहाँ पे, इसी वजह से हिंदूज ने यहाँ पे सोचा कि यहाँ पे अगर वो अपने हिंदुत्व को बचाना चाहते हैं तो उन्हें यहाँ पे कुछ चेंज करना होगा। तो इसीलिए यहाँ पे bhakti movement यहाँ पे चला था। उसके बाद यहाँ पे ग्रेट रिफॉर्मर्स का यहाँ पे बर्थ हुआ। तो यहाँ पे हिंदुइज्म में यहाँ पे बहुत सारे रिलीजियस थिंकर्स आए, रिफॉर्मर्स आए, जिनकी वजह से यहाँ पे बहुत बड़ा यहाँ पे सुधार देखने को मिला, bhakti movement जो लाया गया था। जैसे शंकराचार्य हो गए, रामानंद, राम नामदेव हो गए, जयदेव, रामानुज, कबीर, वल्लभाचार्य, रविदास, मीराबाई, गुरु नानक देव, तुलसीदास, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे यहाँ पे रिफॉर्मर्स रहे हैं जिनकी वजह से ये सब कुछ यहाँ पे संभव हो पाया। उसके बाद settlings of the Muslims in India, तो हिंदूज यहाँ पे ये बिल्कुल ही यहाँ पे इन्होंने फुली यहाँ पे रियलाइज किया कि जो मुस्लिम्स हैं इन्हें बाहर निकालना भारत से बहुत ज़्यादा जरूरी है। दूसरी तरफ यहाँ पे जो मुस्लिम्स हैं वो इस चीज़ को यहाँ पे सोच रहे थे कि किस प्रकार से हम यहाँ पे हिंदुओं को इस्लाम में कन्वर्ट करवाएं, ठीक है। तो जो कि यहाँ पे इम्पॉसिबल यहाँ पे लग रहा था। सो दोनों तरफ ने यहाँ पे ये रियलाइज़ किया कि यहाँ पे जो दोनों में टकराव हो रहा है, यहाँ पे हिंदू में मुस्लिम में यहाँ पे जो टकराव हो रहा है, सो यहाँ पे बिल्कुल भी बेनिफिशियल नहीं रहने वाला है। सो ऐसी सर्कमस्टांसेस में यहाँ पे जो रिफॉर्मर्स हैं, यहाँ पे जो जो प्रीचर्स हैं, मतलब जो प्रचार करने वाले हैं यहाँ पे दोनों धर्मों के, उन्होंने डिसाइड करा कि कैसे दोनों को हम साथ में ला सकते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने मदद की यहाँ पे bhakti movement में, ठीक है। तो सूफीज्म भी चला था, उसे हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। उसके बाद यहाँ पे मेन प्रिंसिपल्स क्या थे यहाँ पे bhakti movement के, सो दो हिस्सों में डिवाइड किया गया, पॉजिटिव प्रिंसिपल्स और नेगेटिव प्रिंसिपल्स। पॉजिटिव प्रिंसिपल्स की बात करें तो यहाँ पे यूनिटी ऑफ द गॉड देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे जो इस आंदोलन के जो प्रीचर्स थे यहाँ पे, उनकी एक ही वॉइस थी यहाँ पे, एक ही राम, कृष्ण, विष्णु, अल्लाह, रहीम, ये सभी यहाँ पे एक ही गॉड के नाम है। तो उस समय में यहाँ पे जो लोग थे वो भूल चुके थे यहाँ पे यूनिटी ऑफ द गॉड के लिए, और यहाँ पे वो अलग अलग गॉड्स और गॉडेसेस की यहाँ पे पूजा यहाँ पे वर्शिप कर रहे थे। सो यहाँ पे जो प्रीचर्स थे यहाँ पे स्पेशली नानक, कबीर, रामानंद, इन्होंने यहाँ पे यूनिटी ऑफ द गॉड के ऊपर यहाँ पे बहुत ज़्यादा फोकस किया और इन्होंने यहाँ पे प्रचार किया। यहाँ पे जो गॉड है वो हर जगह प्रेजेंट है, वो ओमनी प्रेजेंट है। उसके बाद वर्शिप ऑफ गॉड, यहाँ पे जितने भी प्रीचर्स हैं यहाँ पे उन्होंने इंफसाइज यहाँ पे फोकस किया, यहाँ पे जोर पाया वर्शिप ऑफ द गॉड, यहाँ पे एक परमात्मा की यहाँ पे पूजा करने के लिए, ठीक है, उनका नाम सिमरन करने के लिए। तो यहाँ पे संत रामानुज, उन्होंने यहाँ पे बोला कि यहाँ पे जो साउथ, ठीक है, जो साउथ में उनके द्वारा यहाँ पे प्रीच किया गया था कि अगर तो यहाँ पे कोई भी व्यक्ति यहाँ पे गॉड के प्रति यहाँ पे फुल यहाँ पे पूरी श्रद्धा यहाँ पे रखता है, यहाँ पे पूजा करता है यहाँ पे, तभी वो मुक्ति को यहाँ पे प्राप्त कर सकता है यहाँ पे। लेकिन यहाँ पे और साथ में जो यहाँ पे प्रोसेस है यहाँ पे जीवन मरण का, ठीक है, ये जो चक्कर है, इस चक्कर से वो बाहर निकल सकते हैं, ठीक है, पूरा विश्वास होना चाहिए गॉड के प्रति। तो गुरु नानक ने भी यहाँ पे पंजाब में यहाँ पे बहुत ज़्यादा एम्फासाइज किया यहाँ पे वर्शिप ऑफ द गॉड. तो उन्होंने यहाँ पे जो जपूजी साहिब यहाँ पे जो उनके द्वारा यहाँ पे लिखा गया था, तो उसमें अपने व्यूज़ को एक्सप्रेस किया है कि अगर तो कोई भी पाप से यहाँ पे छुटकारा पाना चाहता है, यहाँ पे गॉड को प्राप्त करना चाहता है यहाँ पे, तो एक यहाँ पे तो एक सच्चे नाम की यहाँ पे पूजा करनी चाहिए, उनका नाम सिमरन करना चाहिए। तो ये बात यहाँ पे इनके द्वारा बोली गई थी। सो प्लेलिस्ट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वीडियो को फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं है। तो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। सो नेक्स्ट यहाँ पे वर्शिप ऑफ गुरु। तो यहाँ पे जो प्रीचर्स थे यहाँ पे उनके द्वारा जो bhakti movement की उनके द्वारा एम्फसाइज किया गया कि यहाँ पे गुरु की आवश्यकता बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे अगर तो यहाँ पे गुरु नहीं है तो कोई भी यहाँ पे जो स्पिरिचुअल ब्लिस है या नॉलेज है उसे प्राप्त नहीं कर सकता बिना गुरु के, ठीक है। तो गुरु यहाँ पे यहाँ पे एक रास्ता दिखाते हैं कि किस प्रकार से जो डिवोटीज हैं वो अपने ईश्वर के पास यहाँ पे पहुँच सकते हैं, ठीक है। तो इनके द्वारा एक रास्ता दिखाया जाता है। तो यहाँ पे इनके द्वारा बोला गया कि गुरु बिन ज्ञान नहीं, गुरु बिन गति नहीं। तो ये बातें यहाँ पे इनके द्वारा बोली गई कि अगर कोई भी यहाँ पे मुक्ति को प्राप्त करना चाहता है तो यहाँ पे गुरु की गाइडेंस यहाँ पे होनी बहुत ज़्यादा अनिवार्य है। उसके बाद अच्छे कर्म होने चाहिए। तो यहाँ पे किसी को भी यहाँ पे हर्ट नहीं करना चाहिए किसी भी व्यक्ति को। तो ऐसा यहाँ पे बोला गया कि सच बोलना चाहिए हमेशा। तो यहाँ पे जो पर्सनल एनिमिटी है, यहाँ पे जो दुश्मनी है उसे ख़त्म कर देना चाहिए। यहाँ पे ज़रूरतमंदों की, गरीबों की यहाँ पे मदद करनी चाहिए और यहाँ पे एक सिंपल और प्योर लाइफ यहाँ पे फॉलो करनी चाहिए। उसके बाद सेल्फ सरेंडर, मतलब कि यहाँ पे किसी भी इंसान को जो लस्ट, एंगर, प्राइड, इन सभी को यहाँ पे ख़त्म करना चाहिए, कम करने का प्रयास करना चाहिए, तभी वो आगे लाइफ में बढ़ सकता है। यहाँ पे सेल्फ सरेंडर यहाँ पे अगर कोई भी पर्सन करता है तो यहाँ पे वो गॉड के पास यहाँ पे आसानी से पहुँच सकता है, मतलब कि उनके दर्शन यहाँ पे उसे हो सकते हैं और यहाँ पे मुक्ति प्राप्त कर सकता है। सो नेगेटिव प्रिंसिपल्स की अगर बात करें, सो पहला पॉइंट क्या है कि यहाँ पे no believe in caste system. So यहाँ पे प्रिंसिपल क्या था, यहाँ पे इक्वलिटी बेसिस के ऊपर था यहाँ पे, तो इन्होंने यहाँ पे खुल के निंदा की कास्ट सिस्टम की। तो यहाँ पे बोला कि सभी यहाँ पे इक्वल है। यहाँ पे अब जब जन्म होता है इंसान का उस समय में सभी इक्वल होते हैं, यहाँ पे किसी में कोई भेदभाव नहीं होता। लेकिन धीरे धीरे यहाँ पे जो सोसाइटी है यहाँ पे वो उसके ऊपर इस प्रकार से यहाँ पे प्रेशर क्रिएट करती है, यहाँ पे इस प्रकार के इधर उधर की जो बातें यहाँ पे आ, बताई जाती हैं धर्म रिलेटेड यहाँ पे, ठीक है। तो ये बस सारी बातें होती है यहाँ पे। अदरवाइज पहले यहाँ पे कुछ ऐसा नहीं था, ये सब कुछ मैन के द्वारा निर्मित, ठीक है, मैन मेड चीज़ें यहाँ पे। और यहाँ पे जो इंसान के कर्म होते हैं उसी से इंसान बड़ा या छोटा होता है, ना कि धर्म से, कर्म से होता है, ठीक है। तो ये बात यहाँ पे बोलेगी कि हर कोई यहाँ पे एक समान है परमात्मा की नज़र में, तो कोई भी यहाँ पे बड़ा या छोटा नहीं है, अमीर गरीब कुछ नहीं है यहाँ पे परमात्मा की नज़र में, ठीक है। तो यहाँ पे ये बात बोलेगी। उसके बाद यहाँ पे condemned false and hollow rituals, जो यहाँ पे जो रिचुअल्स हैं यहाँ पे इसकी बहुत ज़्यादा निंदा की गई। सो बहुत सारे यहाँ पे जो फॉल्स प्रैक्टिसेस या होलो रिचुअल्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे, तो यहाँ पे ये बिल्कुल भी इसमें विश्वास नहीं करते थे। सो ये लोगों को बोलते थे कि इन चीज़ों से हमेशा दूर रहने के लिए, जैसे जो तीर्थ स्थान हो गया यहाँ पे, तो यहाँ से आपको शांति नहीं मिल सकती यहाँ पे, ठीक है। तो फास्ट यहाँ पे उपवास रखने का कोई फ़ायदा नहीं है, वेद को यहाँ पे रटने का कोई फ़ायदा नहीं है, और यहाँ पे अपने शरीर के ऊपर अगर आप राख या बबूती यहाँ पे लगा रहे हो तो इसका भी कोई फ़ायदा नहीं है यहाँ पे। तो ये बातें यहाँ पे बोली गई, इन सभी की यहाँ पे निंदा की गई, ये जो रिचुअल्स हैं। उसके बाद यहाँ पे इन्होंने इन्होंने फोकस करा कि यहाँ पे इंसान का जो खुद का यहाँ पे जो हर्ट है वो वो प्योर होना चाहिए यहाँ पे। तो इस बात के ऊपर यहाँ पे इन्होंने फोकस दे के चले थे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। सो यहाँ पे नोट्स चाहिए बहुत ही कम कॉस्ट के ऊपर मिल जाएंगे, कमेंट सेक्शन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेल्स गिवन है, आप मुझे व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज कर सकते हैं। सो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। So now no idol worships. So यहाँ पे डिक्लेयर किया गया कि यहाँ पे जो टेम्पल्स हैं वहाँ पे मूर्तियों को रखने का या पूजा करने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो ये बात यहाँ पे बोलेगी। संत नामदेव ने तो ये बात बोली थी कि जब मुस्लिम्स ने यहाँ पे अटैक किया था, ठीक है, जैसे हमने एंशियंट Ancient History में, Medieval History में ही पढ़ा था ये, जो मोहम्मद गौरी, ठीक है, जैसे कि इनके द्वारा बहुत ज़्यादा अटैक किए गए थे, सतारह बार अटैक किए गए थे। तो यहाँ पे जैसे मंदिरों के ऊपर अटैक करते थे, ये क्या करते थे, यहाँ पे मूर्तियों को तोड़ देते थे, ठीक है। तो मूर्तियों को तोड़ के वो क्या करते थे, यहाँ पे जो मस्जिद होती थी वहाँ पे जो पैर साफ करने के लिए जो जगह होती है वहाँ पे ये रख देते थे, ठीक है, पैर साफ करने के लिए। इतना ज़्यादा यहाँ पे बुरा इनके द्वारा किया गया। तो इससे हमें सीख क्या मिलती है? तो इस समय में यहाँ पे जो नामदेव के द्वारा यहाँ पे बात बोली गई थी कि यहाँ पे ये सब चीज़ें क्या है, यूजलेस हैं, यहाँ पे ये जो आइडल्स हैं यहाँ पे ये इनका कोई फ़ायदा नहीं, जो मुस्लिम्स के द्वारा तोड़ी गई थी, यहाँ पे जो गॉड है उनके द्वारा कुछ नहीं किया गया था, यहाँ पे वो क्या थे, यहाँ पे एक दर्शक के तौर पे यहाँ पे सब कुछ देखते रहे, ठीक है। तो इस तरह यहाँ पे जो मूर्ति है यहाँ पे इनका बनाने का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो ये बात यहाँ पे बोली गई थी, यहाँ पे क्लियर है। हाँ, बेशक हमने यहाँ पे एक लाइन और देखी थी जब मैंने यहाँ पे सोमनाथ मंदिर हो गया, ठीक है, वहाँ पे जो मैंने एक्सप्लेन किया था मोहम्मद गौरी के बारे में, तो वहाँ पे एक लाइन मैंने और बोली थी। क्या बोली थी कि भगवान भी उन्हीं की मदद करता है जो अपनी मदद खुद करते हैं। तो उस समय में यहाँ पे सिचुएशन क्या थी कि ब्राह्मण्स ने यहाँ पे बहुत ज़्यादा यहाँ पे उकसाया था यहाँ पे मोहम्मद गौरी को कि हमारा तो यहाँ पे सोमनाथ मंदिर के जो, ठीक है, पुजारी थे यहाँ पे, वो बहुत ज़्यादा यहाँ पे आ, क्या बोलेंगे उसे, घमंड में आ चुके थे, ठीक है। तो यहाँ पे उनके द्वारा बोला गया था कि जो मोहम्मद है यहाँ पे वो यहाँ पे कुछ नहीं बिगाड़ सकता, यहाँ पे परमात्मा हमारे साथ है, ठीक है। वो फिर आया था, उन्होंने यहाँ पे आके तोड़ फोड़ ये की थी, ठीक है। तो ये बातें हमने वहाँ पे देखी थी। उसके बाद यहाँ पे जितने भी संत हैं उन्होंने डिक्लेयर किया कि गॉड की यहाँ पे कोई शेप नहीं होती, कोई कलर नहीं होता यहाँ पे, ठीक है, फॉर्मलेस यहाँ पे होते हैं, निरंकार होते हैं वो। तो यहाँ पे अगर हम उनकी इमेजेस बनाते हैं तो it means हम उनका अपमान कर रहे हैं ईश्वर का, ठीक है। तो ये बात यहाँ पे बोली गई थी, तो इसलिए यहाँ पे आइडल वर्शिप नहीं करनी चाहिए, तो ये बात। उसके बाद disbelieve in the sanctity of a particular language. तो यहाँ पे जो भक्ति रिफॉर्मर्स हैं यहाँ पे, तो उनके द्वारा ये विश्वास किया जाता है कि यहाँ पे पर्टिकुलरली कोई यहाँ पे पवित्र लैंग्वेज के यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे ऐसा नहीं है कि आपको अगर आप इंग्लिश में भगवान से बात करोगे तो ही वो आपकी आवाज़ को यहाँ पे सुनेगा, या हिंदी में, पंजाबी में, संस्कृत में, ठीक है, किसी भी भाषा में अगर आप उनसे बात कर रहे हो तो उन्हें किसी भी लैंग्वेज की कोई ज़रूरत नहीं है। तो वो सीधा मन टू मन से यहाँ पे कांटेक्ट करते हैं। अगर आप मन से आप उनसे बात कर रहे हो, सच्चे मन से यहाँ पे प्रार्थना कर रहे हो, तो वो आपकी बात आसानी से समझ लेंगे, ठीक है। तो ये बात कही गई। तो यहाँ पे जो गॉड है यहाँ पे उन्हें प्रसन्न करने के लिए किसी संस्कृत के मंत्रों का यहाँ पे जाप करने की ज़रूरत नहीं है, तो उन्हें तो सिर्फ यहाँ पे लव और ट्रू प्रेयर्स की यहाँ पे ज़रूरत है, जिसकी वजह से वो यहाँ पे बातें सुनते हैं अपने भक्तों की। क्लियर है? जितने भी संत हैं उन्होंने यहाँ पे जो प्रचार किया था यहाँ पे कि जो उनकी टीचिंग्स हैं वो किसी भी भाषा में, जो भी वो सिंपल यहाँ पे जो लोग यहाँ पे भाषा बोलते थे उसी भाषा में उनके द्वारा प्रचार किया गया था। हिंदी, पंजाबी, मराठी, गुजराती, बंगाली, तमिल, तेलुगु, जो लोकल भाषा थी उसी में यहाँ पे प्रचार किया था कि लोगों को समझ में आए कि ये बातें क्या चल रही हैं यहाँ पे, ठीक है, कि यहाँ पे किस प्रकार से यहाँ पे परमात्मा को हासिल किया जा सकता है। तो this one. उसके बाद यहाँ पे to lead a life without sins, अगर बिना पाप के यहाँ पे जीवन व्यतीत करना है तो किस प्रकार से, तो रिफॉर्मर्स के द्वारा बोला गया कि यहाँ पे जो लग्जरियस लाइफ है उसे छोड़ने के लिए, ठीक है, यहाँ पे जो अदर सिंस यहाँ पे जो किए गए हैं, तो यहाँ पे अगर तो कोई स्पिरिचुअल पीस चाहता है यहाँ पे, अगर तो वो अपनी सोल को, अपनी आत्मा को प्योर करना चाहता है, तो इन सभी चीज़ों को यहाँ पे छोड़ना पड़ेगा। तो ये बात बोली गई थी। उसके बाद bhakti movement के क्या-क्या प्रभाव पड़े थे ये हम देख लेते हैं। सेव्ड हिंदुइज्म, तो यहाँ पे हिंदुइज्म पीरियड से पहले यहाँ पे बहुत ज़्यादा यहाँ पे इसमें कमियाँ देखने को मिली थी। यहाँ पे जो इसकी पास्ट ग्लोरी थी वो तो यहाँ पे बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी थी। कास्ट सिस्टम यहाँ पे जो था इसकी वजह से यहाँ पे जो लोग थे, जो लो कास्ट यहाँ पे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने इस्लाम धर्म को अपनाना शुरू कर दिया था। सो इस परिस्थिति की वजह से यहाँ पे जो bhakti movement था ये शुरू हुआ, इसने कास्टिज्म को यहाँ पे अपोज करना शुरू किया। जो यहाँ पे राइट्स एंड रिचुअल्स बनाए गए थे उसका भी यहाँ पे इन्होंने इसके अगेंस्ट वो जाने लग गए थे। तो यहाँ पे जिसकी वजह से हिंदुइज्म की जो ग्लोरी यहाँ पे खो चुकी थी वो फिर से यहाँ पे प्राप्त की जा सकी और इसी वजह से ये बहुत ज़्यादा प्रचलित रहा और बहुत ज़्यादा ये मजबूत भी रहा था। उसके बाद यहाँ पे जो प्रेस्टीज थी ब्राह्मण्स की वो किस प्रकार की थी ये हम देख लेते हैं। सो bhakti movement का यहाँ पे जो प्रभाव पड़ा वो यहाँ पे ब्राह्मण्स की जो इन्फ्लुएंस थी यहाँ पे उसके ऊपर पड़ा, तो इनकी यहाँ पे जो रिस्पेक्ट थी वो यहाँ पे सोसाइटी में बिल्कुल ही वो ख़त्म होने लग गई थी। क्योंकि यहाँ पे जो bhakti movement के जो प्रतिनिधि थे उन्होंने चैलेंज किया यहाँ पे कॉन्सेप्ट ऑफ कास्टिज्म जो इनके द्वारा बनाया गया था, यहाँ पे वर्ण सिस्टम, और यहाँ पे इसकी वजह से यहाँ पे जो प्रेस्टीज थी यहाँ पे ब्राह्मण्स की यहाँ पे प्रतिष्ठा थी उसमें कमी देखने को मिली, गिरावट देखने को मिली। इसके बाद यहाँ पे स्प्रेड यहाँ पे जो इस्लाम का था इसे रोकने की जो कोशिश की गई। मुस्लिम्स यहाँ पे ये कास्ट सिस्टम में बिल्कुल भी विश्वास नहीं करते थे, ना ही फॉलो करते थे, ना ही ये आइडल वर्शिप में ये बिलीव करते थे। बहुत सारे जो लोग थे वो इस्लाम की तरफ यहाँ पे अट्रैक्ट होने लग रहे थे। तो यहाँ पे जो bhakti movement के जो प्रतिनिधि थे उन्होंने यहाँ पे कास्ट सिस्टम के अगेंस्ट वो जाने लगे, आइडल वर्शिप की भी उन्होंने यहाँ पे कठोर निंदा करनी शुरू की और यहाँ पे इन्होंने जो हिंदूज यहाँ पे इस्लाम धर्म को अपना रहे थे सो इस प्रकार से इनके द्वारा रोका गया था। सो इसके अलावा यहाँ पे जो ब्रदरहुड ऑफ मैनकाइंड इसका भी यहाँ पे प्रचार इनके द्वारा बहुत ज़्यादा किया गया था।
उसके बाद सिखिज्म का भी बर्थ यहाँ पे देखने को मिला, यहाँ पे ओरिजिनेट हुआ था यहाँ पे जो सिखिज्म, यहाँ पे bhakti movement का ये जो स्प्रेड हुआ था, ठीक है, तो इसी में देखने को मिलेगा। सो पंजाब में यहाँ पे गुरु नानक देव यहाँ पे जो यहाँ पे लीड कर रहे थे यहाँ पे bhakti movement को यहाँ पे, और यहाँ पे जो मूवमेंट यहाँ पे चलाया गया था आगे जो इनके नौ नौ उत्तराधिकारी जो आए थे इनके द्वारा ये कंटिन्यू किया गया था। सो, यहाँ पे समय के अनुसार ही यहाँ पे इसमें बहुत सारे बदलाव किए गए। 1699 में गुरु गोबिंद सिंह के द्वारा यहाँ पे खालसा पंथ यहाँ पे स्थापना की गई यहाँ पे, ठीक है। तो ये हमने जो अभी लेक्चर नंबर I think 31 या 32 राइज ऑफ द सिख के बारे में डिटेल में स्टोरी देखी थी इनके बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे सेपरेट आइडेंटिटी यहाँ पे फॉलोअर्स की जो बनाई गई थी गुरु नानक की, तो उन्हें सिख यहाँ पे एक नई आइडेंटिटी यहाँ पे दी गई थी और यहाँ पे जो एक नया यहाँ पे नाम धारण किया गया था सिंह, ठीक है। तो यहाँ पे तो दिस वन, तो ये हमने देखा था राइज ऑफ द सिख के बारे में, ठीक है। तो वहाँ पे उसके बाद increase in the number of pilgrim centres, अब यहाँ पे bhakti movement की वजह से यहाँ पे जो क्रिएशंस की वजह से यहाँ पे जो नए पिलग्रिम्स थे यहाँ पे सेंटर वो बहुत ज़्यादा बनने लग गए थे। अब यहाँ पे जो कॉमन मैन थे जिन यहाँ पे बहुत ज़्यादा यहाँ पे रिस्पेक्ट जिन्हें संत के द्वारा संतों को यहाँ पे दी जा रही थी, जैसे रामानुज, रामानंद, शंकराचार्य हो गए यहाँ पे, चैतन्य महाप्रभु, गुरु नानक देव, कबीर, ठीक है, इन सभी को। तो धीरे धीरे यहाँ पे समय के अनुसार यहाँ पे जो इनके यहाँ पे फॉलोअर्स थे उन्होंने यहाँ पे इनके नाम पे पिलग्रिम सेंटर्स यहाँ पे बनवाने शुरू कर दिए थे, ठीक है। तो आई होप आपको यहाँ पे bhakti movement के बारे में समझ में आया होगा। सो हमने डिटेल में यहाँ पे कवर किया, पहले भी मैं bhakti movement के बारे में बता चुका हूँ, ठीक है। तो आगे हम देखेंगे सूफीज़्म के बारे में, तो इसी के साथ हमारी यहाँ पे फिर Medieval हिस्ट्री खत्म हो जाएगी। क्लियर है? सो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कर देना, अपने आसपास सफाई रखें, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे उगाएं, ग्रीन इंडिया की तरफ मूव करना यही हमारा लक्ष्य है। सो जय हिंद, have a fantastic day.